करके बेदव्यास जी महराज आज सिरी मद्भागवत की रचना करते हैं और ऐसा रचना किया कि इसको जिसमें लिखना प्रारम न किया प्रतम इसकंद आप लोग पढ़ेंगे जो भीया पढ़े होंगे जानते होंगे कि बेदव्याह जी महराज ने किसी देवी दिवता की बंदना नहीं की सिर्फु सक्त की बंदना की वो प्रम सक्त की बंदना की और सक्त ही जीवन का सार है आज मेरे भाईयों जिस समय कि बेदव्याह से महराज ने भाईयों अर रच दीना है भाग अगत प्राद शिरी बेदव्याह से जी भाग वन दीना है प्राण बनार अरे मन मा सोची रहे है मुलिवरा कही का हमा यूदे सुनाई मन मा सोची रहे मन मा सोची रहे अरे कही काते पी सुनाई मन मा सोची रहे अरे भाग दग्रंथ का ग्रंथ न मानो अरे यही का क्रिश्न रूप तुम जानो कि जीवन की लीला कि जीवन की लीला करेई समे रही समाई समची रहे आज जिसमेश अठारवा पुराण श्री मदभागत महा पुराण आज जिसमेश अठारवा पुराण कवे तब व्यास जी ने आज इसमें रचना किया तो पिचार में पड़ गए कि इस पावन अमूल निधी को मैं किसे सरवन कराऊं सोचने लगे तब तक आकास मारी होई किया रहे मुनिवर इस दवा को सिर्फ पीने वाला एक ही पुरुष संसार में है संसार में एक अदमी पी सकता हो भी आपका पुत्र सुखत दिरुजी महराज तब बेदव्या जी महराज गहिनू जनमते पईता होते खन निकरी करा है कहां ठोड़ी जाए जब नारत जी महराज ने बताया कि महराज जब मैं दाशी का पुत्र था संतों का जमावडा बटुरा तो उनकी जिसमें पत्रों की जूठ़ हमने खाई तो हमारा चरित्र बदल गया और हमारे मन में ऐसा विचार आया कि अब हम बाबाजी के साथे भाग जाए नारत बाबा दाशी के पुत्र है लेकिन महतारी जाने पैस तो बाबा लोगन के उल्टा सीथ बकैला कि हमने लईका के लों ठीक है ऐसा पहना नहीं चाहिए नारत बाबास कहते हैं बेदव्यास से कैसा वुचित नहीं था लेकिन हमारे अंताकर्ण से निकल गया तो एक दिन साम को हमारी माता जी को शर्प ने डस लिया और उनका अंत तो गद्वा हो गया और मैं उन संतों की सेवा करते करते जिसमें वहां पर पत्तों की जोठन करते करते वही दासी का पुत्र जिसमें वहां से चोला त्यागा तो उन संतों की जोठन के खाने से देवरिशी नारद बन पाया प्रम्भा का पुत्र ऐशा है संतों का चरित नारद बाबा बेदव्याश को बताती है आज बड़ी चिंता हुई बेदव्याश जी महराज को कि हमारा पुत्र कहा है शूत जी महराज से सवन कादरिशी कहते हैं कि स्वामी हमने सुना है कि सुखदेव जी महराज जब जंगल जात रहे तो एक सरोबर में कुछ इस्तिरिया नंगी नग नवस्था में नहा रही थी और बेदव्याश का लड़ीका नंग नई चलागवा सीध है भागत कोई परवाव नहीं पड़ा उन नारियों पर लेकिन जब बेदव्याश जी पाचे पाचे जाती रहा तब उन्हें लड़कियों ने देखा तो अपने अपने वस्थ धक लिए बेदव्याश जी महराज ने देखा रहे हमारा नौजवान सोला वर्स का लड़का अभी यहाई गली निकरी गवा तो काईंकी आखी बंदरा है और हम इतना बुढ़ाई गेहर इनके परबाबा लागेती है हमका देख वस्थ तो नारद जी ए बेदव्याश जी महराज उस नारियों से पूछने लगे अरे बोले हैं ब्याद ब्याश मुनिवर तब ऐसे बचल उचारे पूले हैं बेदव्याश मुनिवर तब ऐसे बचल उचारे हैं नारियों ने तवसित चाते कर मुनि से अस पैद सुराए हैं अरे जिसको आप सुला वरस्त लड़का वता रहें उगा यहने मालूम की अदमिया लाद रहें की महरवा ऐसा वो संत है वो परम जनम बैरागी है जिसका तुम पीछा करिते हो वो परम जनम बैरागी है जिसका तुम पीछा करिते हो वो परम जनम बैरागी से पूल बहुत जड़ जीवर भर करिते हो कर्वान की जैने और हमारे प्रम अदरीं प्रमसद्धें एकरेश्मुद्राइं श्री गोबिंद भिया सदर्पुर के तरफ से जाल के जाम और एक से एक मुत्राएं श्री प्रवेश विया